यूपी में जरा याद रखना दोस्तों मैं जो कह रहा हूँ याद रखोगे याद रखोगे जरा हाथ उपर करके बताओ याद रखोगे पक्ता याद रखोगे बार बार लोगों को बताओगे तो याद रखिए जिस यूपी में सर्यू नहर परियोजना का पुरा होने में 40 साल लगे जिस यूपी में गोरकपूर फर्टिलाइजर प्लांट 30 साल से बंद पड़ा था जिस यूपी में अर्जुन डेम परियोजना को पुरा होने में 12 साल लगे जिस यूपी में अमेथी राइपल कारखाना सिरफ एक बौड लगा करके पड़ा हुआ था जिस यूपी में राइबरेली रेल कोट फैक्टरी डिप्बे नहीं बनाती थी सिर्फ डब्बो का रंग रोगान करके काम चला रही थी उस यूपी में अब इंफ्रास्टर्चर पर इतनी गंभीरता से काम को हो रहा है कि उसने अच्छे अच्छे राज्जों को भी पीछे छोड़ दिया है दोस्तों पूरे देश में अब यूपी की पहचान बदल रही है आपको गर्ब होता है कि नहीं होता है आज यूपी का नाम रोशन हो रहा है आपको गर्ब हो रहा है कि नहीं हो रहा है आप पूरा हिंदुस्तान यूपी के प्रती बड़े अच्छे भाव से देख रहा है आपको आनन्द हो रहा है कि नहीं हो रहा है और साथियों बात तिर्फ हाइवे या एर्वे की नहीं है सिख्षा का खेत्र हो, मैन्यूफेक्चरिंग का खेत्र हो, खेती किसानी हो यूपी हर खेत्र में आगे बढ़ रहा है पहले की सरकार के समय, यूपी में हर साल ये भी याद रखना, रखोगे? रखोगे? जरा हाथ उपर के बताओ, रखोगे? पहले की सरकार के समय, यूपी में हर साल आउसतन 50 किलोमेटर रेल लाइन का दोहरी करण होता था कितना? कितने किलोमेटर? कितने किलोमेटर? पचास पहले हमारे आने से पहले रेलिवे का दोहरी करण 50 किलोमेटर मेरे उत्तर प्रदेश के नवजवानों भविश्य कैसे करता है देखिए, आज आउसतन 200 किलोमेटर का काम हो रहा है 200 किलोमेटर रोल लाइन का दोहरी करण होता है